इन दिस वीडियो मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप किस तरह से घर बैठे अपने मोबाइल के पासवर्ड को लॉक को अनलॉक कर सकते हैं। होता है ऐसा बहुत बार है कि आप अपने घर में किसी कारण से यदि आपका स्मार्टफोन लॉक हो जाता है तो आप उसे अनलॉक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आज के टाइम में बाहर निकलना, सर्विस सेंटर जाना बहुत ही टफ जॉब है, क्योंकि वहाँ पे आपका टाइम वेस्ट तो होगा ही, साथ में आपका जो स्मार्टफोन है उसे आपको अपने से दूर करना पड़ेगा, जो कि आप चाहोगे नहीं, क्योंकि आपका बहुत सारा इंपॉर्टेंट डेटा आपके स्मार्टफोन में मौजूद होता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ही सर्विस सेंटर के मेथड के बारे में जानेंगे जिसका इस्तेमाल करके आप घर बैठे चुटकियों में आप एक से दो मिनट के अंदर अपने किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन को आप अनलॉक कर पाएंगे। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं और जानते हैं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल को किस तरह से अनलॉक करेंगे। तो यहाँ पे हम जो मेथड इस्तेमाल करेंगे उसके हेल्प के लिए ना आपको कोई कंप्यूटर चाहिए, ना ही कोई सॉफ्टवेयर आपको चाहिए होगा और ना ही आपका कोई भी डेटा लॉस होगा। यानी कि आप दो मिनट के अंदर बिना किसी डे, डेटा लॉस अपने स्मार्टफोन को बिना कंप्यूटर के आप अनलॉक करना सीख पाएंगे। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, जब भी आपका स्मार्टफोन लॉक हो जाए, नीचे में आपको दिखेगा Emergency Call. आप जब इसे आप ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे ये डायलर पैड दिखेगा जिसका नाम होगा Emergency कॉल्स ओनली। अब यहाँ पे आपको एक कोड डालना होगा जो कि आप यहाँ डिस्प्ले पे देख पा रहे हो। सिंपली आपको फ्रेंड्स यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पे जो कोड आप देख रहे हो इसे आपको इस तरह से डाल देना है, ठीक है। और इसका आप यहाँ पे चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो। अब इस नंबर को डालने के बाद आपको इस पर एक बार कॉल करना है। जब आप कॉल करोगे एक कॉल फेल्ड का मैसेज आएगा, इसे आपको इग्नोर करते हुए ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपका ये काम जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको इस कोड को अपने मोबाइल से हटा देना है। और अब आपको यहाँ पे मैं एक गूगल Frp कोड बताने जा रहा हूँ जो कि इस महीने का है, लेटेस्ट है और अभी ये सिर्फ दो दिन पहले आया है, इसलिए ये सारे स्मार्टफोन में वर्क करेगा। यदि आपके पास लेटेस्ट का गूगल Frp कोड नहीं है तो आप, मैं यहाँ पे डालने जा रहा हूँ, आप इसे देख लीजिए। हर महीने जो लोग इसके बारे में नहीं जानते उस, उनको मैं बता दूं कि हर महीने नया गूगल Frp कोड गूगल के द्वारा हमें मिलता है हमारे सर्विस सेंटर वाले को। और ये जो कोड है आपको अब जब भी आप स्मार्टफोन में यूज करोगे तो आपका ये लेटेस्ट में काम करेगा, लेकिन जब आप इस कोड को किसी और महीने में ट्राई करोगे तो मे बी ये कोड एक्सपायर हो जाएगा। उस केस में आपको एक नया गूगल Frp कोड चाहिए होगा। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आप हमें ज्वाइन कर लीजिएगा। जैसे ही आप हमें ज्वाइन करेंगे हमारी टीम की तरफ से आपको इंस्टेंट उसी समय गूगल Frp कोड का जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो आपको रिप्लाई में मिल जाएगा, ठीक है। अब फिलहाल जब आपने वो कोड ले लिया है तो अब आपको आगे क्या करना है, चलिए वो आप यहाँ पे देख लेते हैं। सिंपली आपको इस कोड को यहाँ पे डालने के बाद आपको इस नंबर पे सेवन टाइम कॉल करना है। तो जब आप यहाँ पे कॉलिंग स्टार्ट करोगे तो कॉल फेल का पहले की तरह मैसेज मिलेगा, आप इसे इग्नोर करते हुए ओके पे क्लिक कर दीजिएगा और इसे आपको रिपीटेड सेवन टाइम कंप्लीट करना है। Four five six and sorry एंड सेवन, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे सात सेकेंड वेट करना है, one two three four five six seven. अब इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे होम बटन पे क्लिक कर देना है और दोस्तों आप देख पाओगे इस तरह से आपका स्मार्टफोन घर बैठे अनलॉक हो जाएगा। इन केस यदि आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं हुआ है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आप हमें ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही आप हमें ज्वाइन करेंगे हमारी टीम की तरफ से आपको दो मिनट के अंदर इंस्टेंट व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल चला जाएगा, जिसके हेल्प से हमारी टीम आपके हैंडसेट को गारंटी के साथ दो मिनट के अंदर अनलॉक करके आपके सामने दे देगी। तो आप एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें आप ज्वाइन जरूर कीजिएगा।